हम गए जहांगीरपुरी के बुलडोजर, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने दो हफ्ते के लिए लगा दी है पूरी कार्रवाई पर रोक। सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा यह आदेश देते हुए और देश भर में जो इस तरह की कार्रवाई चल रही है उसके बारे में कोर्ट ने क्या कहा, ये सब कुछ एबीपी uncut के कायदा कानून के इस वीडियो में। 16 अप्रैल को दिल्ली के जहांगीरपुरी इलाके में HanumanJayanti शोभा यात्रा पर पथराव की घटना हुई थी। इस घटना के दौरान भीड़ की तरफ से गोलियां भी चली, जिसमें कुछ पुलिसकर्मी घायल हो गए। इन घटनाओं के बाद अचानक कल यानी 20 अप्रैल को दिल्ली नगर निगम का दस्ता बुलडोजर लेकर जहांगीरपुरी में पहुंच गया, ये कहते हुए कि अतिक्रमण बहुत है इस इलाके में और उसे हटाने का अभियान चलाया जाएगा। भारी संख्या में पुलिस बल भी वहां पर मौजूद था और कार्रवाई शुरू हो गई। इस बीच जमीयत उलेमा ए हिंद सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया और सुबह करीब दस बजकर पैंतालीस मिनट पर चीफ जस्टिस एनवी रमना की अध्यक्षता वाली बेंच के सामने मामला रखा, तत्काल सुनवाई की मांग की। चीफ जस्टिस ने कहा कि मामले को कल सुना जाएगा और साथ ही साथ संगठन के वकील दुष्यंत दवे की मांग पर कार्रवाई को रोकने का आदेश दे दिया। कोर्ट ने कहा कि जहांगीरपुरी में फिलहाल यथास्थिति बनाए रखी जाए। हालांकि इसके बाद भी काफी देर तक कार्रवाई चलती रही और आखिरकार सुप्रीम कोर्ट ने अपने सेक्रेटरी जनरल के माध्यम से आदेश की जानकारी संबंधित अधिकारियों तक पहुंचाई, जिसके बाद साढ़े बारह बजे के बाद कार्रवाई रुकी। आज यह मसला दूसरी बेंच के सामने लगा, जस्टिस एल नागेश्वर राव और जस्टिस बी आर गवई की बेंच के सामने। दुष्यंत दवे, कपिल सिब्बल, संजय हेगड़े समेत तमाम वकील कोर्ट में मौजूद थे जमीयत उलेमाए हिंद की तरफ से। उन्होंने अपनी बात रखनी शुरू की। सबसे पहले दुष्यंत दवे ने कहा कि अतिक्रमण हटाने के नाम पर एक समुदाय को निशाना बनाया जा रहा है। दवे ने कहा कि दिल्ली में एक हज़ार सात सौ इकतीस अनऑथराइज्ड कॉलोनी है, इनमें 50 लाख से ज्यादा लोगों की आबादी रहती है, लेकिन दिल्ली नगर निगम को कार्रवाई के लिए जगह सूझी जहांगीरपुरी, वो भी कब? जब वहां पर उपद्रव और दंगे की एक घटना हुई। यह साफ दिखाता है कि मकसद साफ नहीं है, एक समुदाय विशेष को निशाना बनाकर कार्रवाई की जा रही है। इसके जवाब में सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने, जो कि एमसीडी की तरफ से कोर्ट में थे, उन्होंने कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है और ये कार्रवाई काफी पहले से चल रही थी। दिल्ली हाईकोर्ट में भी मामला लंबित है और हाईकोर्ट ने भी निर्देश दिया था कि जहांगीरपुरी समेत तमाम इलाकों में इस तरह की कार्रवाई की जाए।
19 जनवरी से जहांगीरपुरी में यह ड्राइव चल रहा है, लेकिन वहां के स्थानीय लोग जो इससे प्रभावित थे वो कभी भी हाईकोर्ट में नहीं गए, क्योंकि उन्हें यह डर था कि हाईकोर्ट में उन्हें कागज दिखाने पड़ेंगे, जो भी संपत्ति उनकी है जिसे अब तोड़ा जा रहा है उससे जुड़े कागजात दिखाने पड़ेंगे, और इसलिए उन्होंने कभी भी इसे चुनौती नहीं दी। लेकिन अब जमीयत उलेमाए हिंद नाम का संगठन कूद गया है इस मामले में और इसकी आड़ में राजनीति शुरू हो गई है। इसके जवाब में दुष्यंत दवे ने कहा कि एमसीडी का जो एक्ट है, जो कानून है, उसमें साफ प्रावधान है कि अतिक्रमण अगर हटाना है, बुलडोजर चलाना है, तो उससे पहले 5 से 15 दिन का नोटिस दिया जाता है जिसकी संपत्ति पर कार्रवाई होनी है उसे। लेकिन इस मामले में ऐसा कोई नोटिस नहीं दिया गया। अचानक नगर निगम का दस्ता बुलडोजर लेकर वहां पर पहुंच गया, जो साफ-साफ दिखाता है कि उद्देश्य सही नहीं था ऐसी कार्रवाई के पीछे। इसके बाद संजय हेगड़े, पीवी सुरेंद्रनाथ, एमआर शमशाद जैसे वकीलों ने कोर्ट को यह बताया कि कल दस बजकर पैंतालीस मिनट पर स्टेटस को यानी यथास्थिति का आदेश दिया गया था, जिसके बाद भी कार्रवाई साढ़े बारह बजे के बाद तक चलती रही। अलग-अलग माध्यम से सूचना पहुंचाई गई एमसीडी के अधिकारियों के पास, दिल्ली पुलिस के अधिकारियों के पास, लेकिन उन्होंने ये कहते हुए कार्रवाई नहीं रोकी कि हमें लिखित आदेश चाहिए होगा कार्रवाई रोकने से पहले। ये सीधे-सीधे कोर्ट के आदेश की भी अवहेलना है। जजों ने इन लोगों की बातों को सुना और नोट किया। इसके बाद उन्होंने पूछा कि क्या कोई और वकील है जिसे कुछ कहना है। इसके बाद वरिष्ठ वकील कपिल सिब्बल ने अपनी बात रखनी शुरू की। वो भी जमीयत उलेमाए हिंद की तरफ से ही मामला रख रहे थे कोर्ट के सामने, लेकिन ये याचिका अलग है। इस याचिका में देश के अलग-अलग राज्यों में चल रही सभी कार्रवाइयों का मसला उठाया गया है और ये कहा गया है कि जिस तरह से बुलडोजर सड़कों पर दौड़ रहे हैं और कार्रवाई कर रहे हैं, किसी पर अपराध का आरोप लग जाए या किसी हिंसा का आरोप लग जाए और उसकी संपत्ति को जिस तरह से तोड़ा जा रहा है, ये साफ-साफ एक समुदाय विशेष को निशाना बनाया जा रहा है। कपिल सिब्बल ने मध्य प्रदेश के एक मंत्री के बयान का हवाला दिया, जहां पर कि समुदाय विशेष का नाम लेते हुए उन्होंने चेतावनी दी थी। इस तरह की तमाम कार्रवाइयों का उन्होंने ब्यौरा दिया और मध्य प्रदेश के खरगोन में रामनवमी की शोभा यात्रा के बाद जो कार्रवाई पुलिस ने वहां पर की थी, वहां के नगर निगम ने की थी, बुलडोजर चलाए गए थे, उसका भी हवाला उन्होंने दिया। इस पर जस्टिस एल नागेश्वर राव जो बेंच की अध्यक्षता कर रहे थे, उन्होंने कहा कि क्या आप ये कहना चाहते हैं कि हम पूरे देश में अतिक्रमण हटाने का जो अभियान चल रहा है अलग-अलग शहरों में, उसे रोकने का एक साथ कोई आदेश दे दें?
सिब्बल ने कहा कि मैं बुलडोजर के खिलाफ हूं। इस पर जज का कहना था कि लेकिन अतिक्रमण तो बुलडोजर से ही हटाया जाता है, तो हम इस तरह का आदेश कैसे दे सकते हैं। सिब्बल ने कहा कि मेरे कहने का मतलब यह है कि जिस तरह से ये कार्रवाई हो रही है, अतिक्रमण हटाने के नाम पर सिर्फ एक समुदाय को निशाना बनाया जा रहा है, वो गलत है और कोर्ट को आगे आकर पूरे देश को यह संदेश देना चाहिए कि यह देश कानून से चलेगा और इस तरह की कार्रवाइयों से नहीं। जजों ने कहा ठीक है, हमने आपकी बात को सुन लिया और इसे भी नोट पर ले लिया, इसे आगे विचार के लिए देखा जाएगा। सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने एक बार फिर जहांगीरपुरी में हुई कार्रवाई को और देश के अलग-अलग हिस्सों में हुई कार्रवाई का बचाव करने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि जमीयत जैसे संगठन मामले को जटिल बना रहे हैं और दूसरे लोग इससे राजनीतिक लाभ लेने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि जहां-जहां पर भी कार्रवाई हो रही है वो कानून के दायरे में हो रही है। मध्य प्रदेश के खरगोन में भी जो कार्रवाई हुई है वहां हिंदू समुदाय से जुड़े लोगों की भी अठासी संपत्तियों को गिराया गया है अतिक्रमण हटाने के लिए। ऐसे में ये कहना कि किसी धर्म विशेष को निशाना बनाया जा रहा है, ये गलत है। सुप्रीम कोर्ट को इस पर कोई आदेश नहीं देना चाहिए और जितनी भी एजेंसियां हैं उनको कानूनी तरीके से अपना काम करने देना चाहिए। आखिरकार जस्टिस एल नागेश्वर राव और बी आर गवई की बेंच ने सॉलिसिटर जनरल से भी पूछा कि बिना नोटिस के जिस तरह से अचानक ये कार्रवाई हो रही है, इसके बारे में आप क्या कहेंगे। सॉलिसिटर जनरल ने कहा कि तमाम कानूनों में यह प्रावधान है कि अगर सड़क पर किसी ने टेबल, कुर्सी या इस तरह की चीजों को रख दिया है तो उसे हटाने के लिए, या सड़क को कोई बाधित कर रहा है तो उसे हटाने के लिए किसी नोटिस की जरूरत नहीं है। नगर निगम को यह शक्ति हासिल है कि वो बिना किसी नोटिस के इस तरह की कार्रवाई करे। जजों का यह कहना था कि टेबल कुर्सी हटाने के लिए बुलडोजर की जरूरत तो पड़ती नहीं है, आप तो बुलडोजर लेकर हर जगह चले जा रहे हैं। बहरहाल इस बात का सॉलिसिटर जनरल ने कुछ विशेष जवाब नहीं दिया और ना ही जज मामले को आगे ले जाने के इच्छुक थे। इस दौरान उन्होंने कहा कि ठीक है, जहांगीरपुरी में जो कार्रवाई हुई है उसे लेकर जो याचिकाएं दाखिल हुई है और जमीयत उलेमाए हिंद ने जो बात कही है कि पूरे देश में इस तरह की कार्रवाई को रोका जाना चाहिए, इस पर हम नोटिस जारी कर रहे हैं। सभी पक्ष एक दूसरे की याचिकाओं का जवाब दाखिल करें। दो हफ्ते के बाद सुनवाई होगी। फिलहाल यथास्थिति बरकरार रखने का जो आदेश कल दिया गया था सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, उसका पालन हो अगले आदेश तक। कोर्ट के इस आदेश के बाद एक भ्रम की स्थिति बनी कि क्या सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है कि देश भर में अब कहीं भी बुलडोजर नहीं चलेंगे। सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने इस पर स्पष्टीकरण मांगा और यह भी कहा कि कोर्ट यह साफ कर दे कि यह जो आदेश है ये जहांगीरपुरी के लिए दिया गया है। जजों ने कहा कि बिल्कुल ये आदेश आइटम नंबर टेन के लिए दिया गया है, जिसमें कि जहांगीरपुरी में जो अभियान कल शुरू हुआ था उसे लेकर सवाल उठाए गए हैं। तो जजों ने यह साफ कर दिया कि दो हफ्ते के लिए जो कार्रवाई रोकने का आदेश है वो दिल्ली के जहांगीरपुरी तक सीमित है। दिल्ली के दूसरे इलाकों में अगर कोई अभियान चल रहा है या चलाया जाना है या देश के अलग-अलग हिस्सों में कोई अभियान चल रहा है या आगे चलाया जाएगा तो उसे लेकर सुप्रीम कोर्ट ने कोई आदेश नहीं दिया है। तो दो हफ्ते के बाद यह मामला उठेगा, जहां पर कि जहांगीरपुरी से जुड़े सारे सवाल उठेंगे कि क्या बिना नोटिस के इस तरह की कार्रवाई गलत थी, क्या किसी समुदाय विशेष को निशाना बनाकर ही सिर्फ कार्रवाई की गई है, और क्या जिन लोगों की संपत्ति को इस तरह से तोड़ा गया है और जिनके पास कागजात पूरे थे उन्हें मुआवजा मिलना चाहिए। ये तमाम बातें देखी जाएंगी। जजों ने यह भी कहा कि ये जो जानकारी हमें दी जा रही है कि दस बजकर पैंतालीस मिनट पर सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया, उसके बाद भी करीब दो घंटे तक कार्रवाई चलती रही अतिक्रमण हटाने की, इसे भी हम गंभीरता से ले रहे हैं और बाद में यह भी देखा जाएगा कि क्या कोर्ट के आदेशों की अवहेलना हुई थी। तो जहांगीरपुरी के मामले के अलावा दो हफ्ते के बाद सुप्रीम कोर्ट पूरे देश में मध्य प्रदेश, गुजरात, uttar pradesh, उत्तराखंड जैसी तमाम जगहों पर जो कार्रवाइयां चल रही हैं और जिसे चुनौती दी गई है अवैध बताते हुए जमीयत उलेमा ए हिंद की तरफ से, उस पर भी सुनवाई सुप्रीम कोर्ट करेगा और तब ये तय हो सकेगा कि इस तरह की कार्रवाइयां जारी रहेंगी, क्या ये कार्रवाइयां कानून सम्मत तरीके से हो रही हैं या इन्हें बंद कर दिया जाएगा। तो दो हफ्ते के लिए फिलहाल दिल्ली के जहांगीरपुरी इलाके में स्टेटस को का ऑर्डर है, यानी यथास्थिति बरकरार रखने का ऑर्डर है। सारे बुलडोजर रुके रहेंगे, कोई कार्रवाई वहां पर नहीं होगी और देश के बाकी हिस्सों में भी जो कार्रवाइयां चल रही हैं उसकी वैधता को लेकर भी दो हफ्ते के बाद सुप्रीम कोर्ट फैसला लेगा।